सो हेलो बच्चों, इस छोटा सा वीडियो इसलिए बना रहा हूं क्योंकि कई लोग मुझे कमेंट में पूछते हैं कि क्या आपका कैटेगरी रैंक मैटर करता है Counselling में या नहीं। ये एक लोग नहीं, कई लोग मुझसे पूछ चुके हैं।
आगे बढ़ने से पहले मेरा सभी से रिक्वेस्ट है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे जितनी भी सीरीज़ की वीडियोस आ रही हैं आपको मिल जाए, आपको इन्फॉर्मेशन मिले और आप उसे मिस ना करें।
देखो, ऑल इंडिया Counselling जो होता है उन सब में या स्टेट Counselling जो होता है उन सब में कैटेगरी रैंक बिल्कुल मैटर करता है, बिल्कुल मैटर करता है, बिल्कुल मैटर करता है। अब सोचोगे कि जब मैटर करता है तो मैं क्यों ऑल इंडिया रैंकिंग से बताता रहता हूं या हर कोई। रीजन ये है कि जो अलॉटमेंट होता है वो ऑल इंडिया रैंकिंग का वो पब्लिश करते हैं, वो देते हैं, दिखाते हैं, जो डिस्प्ले करते हैं। हमारे पास इंटरनल डेटा एक्सेस नहीं होता है कि हम जाके वहां पे चेक कर पाएं कि कैटेगरी रैंक बच्चे की क्या थी। इसको मैं पूरे वीडियो में अच्छे से अभी आपको समझा देता हूं अगले एक दो मिनट के अंदर। बट बिफोर प्रोसीडिंग आपसे रिक्वेस्ट होगी, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। चलिए मैं बताता हूं। मान लीजिए मेरे पास कुल मिला के जो Counselling होने वाली है उसमें पांच हजार सीटें अवेलेबल हैं। अब पांच हजार सीटों में दस परसेंट सपोज कर लीजिए ईडब्ल्यूएस है, तो पांच सौ सीट हो गई ईडब्ल्यूएस की। अब पांच सौ सीट में ईडब्ल्यूएस में तो ओवरऑल जो रैंकिंग आपकी है वो रैंकिंग तो है ही, बट आपकी अपनी कैटेगरी में भी रैंक होगी। अब आप सोचिए कि कैटेगरी में रैंक अगर आपकी पांच सौ एक हुई तो आपको सीट मिलेगी? आंसर है नहीं मिलेगी, क्योंकि पांच सौ लोग तो पहले ही हैं। अगर वो ले रहे हैं तो वो आपको पांच सौ एक पे तभी मिलेगी जब वो नहीं ले रहे हैं, अपने स्टेट में ले रहे हैं या स्टेट अगर है तो ऑल इंडिया में ले रहे हैं। तो कैटेगरी रैंक बिल्कुल मैटर करता है। अब हम लोग क्या देखते हैं, हमने देखा कि दो हज़ार रैंक पे एक बच्चे का ईडब्ल्यूएस में हो गया और सीटें तो पांच सौ ही अवेलेबल थी, तो लेकिन वो दो हज़ार रैंक ऑल इंडिया रैंक है, उसमें हो सकता है ईडब्ल्यूएस में केवल चार सौ ही बच्चे रहे हों और अभी सौ बच्चे और होंगे जो तीन हज़ार रैंक तक चला जाएगा। तो इसलिए ये जो कैटेगरी रैंक पता कैसे चलता है, स्टेट में पता चल जाता है काफी हद तक, क्योंकि स्टेट पब्लिश करता है बच्चों की स्टेट रैंकिंग। जब पहले राउंड में जब बच्चा अप्लाई करता है, जब बच्चा Counselling के लिए अप्लाई किया तो एक प्रोविजनल लिस्ट वो जारी करते हैं, एक मेरिट लिस्ट जारी करते हैं। तो क्या करते हैं, मैं उत्तराखंड जैसे स्टेट के बारे में बता देता हूँ, यहाँ तो बच्चे काउंट कर लेते हैं ऐसे पूरे पेज मान लो 150 पेज का आ गया, सब काउंट करते हैं ईडब्ल्यूएस इसमें कितने हैं या मेरे से ऊपर ईडब्ल्यूएस कितने हैं। तो मान लो आप मेरे से ऊपर 30 बच्चे हैं ईडब्ल्यूएस के और मेरी 31वीं है, तो मैं पता कर लूंगा कि यार मेरे को सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, मुझे मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो इस तरह से आप देख सकते हो कि कैटेगरी रैंक का मैटर यहाँ पे करता है, लेकिन हमें पता नहीं होता, इसलिए हम ऑल इंडिया रैंकिंग ही देते हैं और लगभग लगभग हर साल का वही सिनेरियो रहता है, इसलिए हम बोल देते हैं पास्ट ईयर को देख के कि इस साल इतना जा सकता है। तो ये था ओवरऑल इसका लॉजिक, इसका रीजन, इसका आंसर। आई होप आप सेटिस्फाई होंगे, क्योंकि मैं कोशिश करता हूं कि मेरे जितने भी व्यूअर्स हैं, लिसनर्स हैं ये जो चैनल के, उन सबको ऑथेंटिक नॉलेज मिले। कई बार मैं इंडिविजुअल आपको आंसर नहीं करता हूं, बट कोशिश रहती है एज अ होल आपके क्वेश्चंस का, ज़्यादातर क्वेश्चंस का आंसर मिल जाए मेरे वीडियो से।